Hello guys, welcome to VidyaPath Education. My name is Krishnanand Pandey और मैं आ गया हूँ नई वीडियो लेकर के जिसमें मैं आपसे डिस्कस करूंगा Foreign trade of India के बारे में। अगर आप b.com में पढ़ रहे हैं तो ये सब्जेक्ट एक एज अ सब्जेक्ट है पूरा, ठीक है। तो इसमें हम डिस्कस करेंगे Foreign trade of India और ये पूरा सब्जेक्ट, इस पूरे सब्जेक्ट से जितने भी टॉपिक्स हैं उससे रिलेटेड वीडियोस एक एक करके आपको मिलती जाएंगी और ये वीडियोस लगातार होंगी। सबसे पहले मैं पहला टॉपिक इस वीडियो में कवर कर रहा हूँ और डिफरेंट सब्जेक्ट्स के बारे में मैं आपसे डिस्कस करूँगा जो कि अलग-अलग वीडियोस मैं लाने वाला हूँ। और इसके लिए आपको सिंपली कुछ नहीं करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है ताकि आपको हर वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे कि कौन सी वीडियो कब अपलोड हो रही है। इस वाली वीडियो में मैं आपसे सिर्फ डिस्कस करूंगा Foreign trade के बारे में, ठीक है। तो foreign trade as a subject है, ये पूरा एक सब्जेक्ट का नाम है। मैं पहले ही बता दूं, ये पूरा एक सब्जेक्ट है जिसका नाम है Foreign trade of India. अगर आप b.com में पढ़ रहे हैं तो ये पूरा एक सब्जेक्ट है Foreign trade of India. इस सब्जेक्ट में जो पहला टॉपिक है वो मैं क्लियर करूंगा, जितनी थेरीज हैं उसे पढ़ाऊंगा, ठीक है। तो सबसे पहले आप लोग सिंपली क्या करो, चैनल को अगर नए हो तो सब्सक्राइब कर लो और अगर अभी, अभी सब्सक्राइब कर रखा है तो आपको नोटिफिकेशन तो मिली गई होगी, ठीक है। तो चलो इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं बिना टाइम वेस्ट किए। लेकिन एक चीज़ मैं पहले बता दूं, आप लोग, मैं अक्सर वीडियो बनाता हूं, देखता हूं कि आप लोग वीडियो देखते हो लेकिन आप लाइक नहीं करते हो, ठीक है। देखो लाइक करने से कुछ होता नहीं है, बस मुझे ये पता चलता है कि जो मैं बनाया हूँ वो आपके लिए रिलेवेंट है या नहीं है, ठीक है। ये लाइक से मुझे पता चल जाता है। और अगर आपको कोई कन्फ्यूजन है तो आप कमेंट सेक्शन में जाके मुझे कमेंट करो कि सर इसमें ये गलत था या ये मुझे समझ में नहीं आया, ठीक है। क्योंकि मैं अपने आप को परफेक्ट टीचर नहीं बोलता हूँ, मैं ये कहता हूँ कि कुछ चीज़ें मैं आपसे सीख रहा हूँ और कुछ चीज़ें जो मैंने सीख ली हूँ वो आपको सिखा रहा हूँ, ठीक है। तो प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में जा करके बताया करो। और वीडियो का पीडीएफ पाने के लिए आपको मैंने पहले ही बता रखा है कि Telegram ज्वाइन करो। Telegram पे मेरा चैनल है जिसका नाम है Vidyapath, V I D Y A P A T H education, ठीक है। इस चैनल, अ, जो मेरा वहाँ पर, अ, चैनल है उसका नाम है ये एजुकेशन, ठीक है, VidyaPath Education. इसको जा करके डालो और उस पर आपको इस वीडियो की पूरी पीडीएफ लेक्चर मिल जाएगी, ठीक है। तो चलो नेक्स्ट स्लाइड पे बढ़ते हैं, देखते हैं क्या है। सबसे पहले हम देख लें कि Trade की मीनिंग क्या होती है, ठीक है। तो Trade समझने के लिए यहाँ पर मैंने बाइलिंगुअल पीपीटी बनाई है, इसलिए आप लोग ध्यान से पढ़ सकते हो कि Trade क्या है। सबसे पहले जो ज़रूरी चीज़ है वो हमें ये समझनी है कि Trade है क्या असल में, ठीक है। Trade के बारे में मैंने यहाँ लिखा हुआ है any voluntary legal and mutual transfer, ठीक है। इसका ध्यान से मतलब समझना, जो वर्ड रेड में है उनको बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस देना है। Any voluntary legal and mutual transfer between any two parties is called exchange, ठीक है। क्या कहा जाएगा उसको? एक्सचेंज कहा जाएगा। And when the same exchange is done for the purpose of profit then it is called trade.
कोई भी दो गुड्स एंड सर्विसेज अगर आप आपस में एक्सचेंज कर रहे हो, ठीक है, और उसके बीच में प्रॉफिट इन्वॉल्व नहीं है, तो इस बात का ध्यान रखना आप उसको Trade नहीं कहोगे। क्यों? क्योंकि Trade में आपको ये ध्यान रखना है कि प्रॉफिट वर्ड इन्वॉल्व होना चाहिए, प्रॉफिट ज़रूरी है इन्वॉल्व रहना उसमें। बिना प्रॉफिट के आप Trade नहीं कह सकते, क्योंकि आपने बार्टर सिस्टम देखा है। बार्टर सिस्टम में क्या होता है कि हम अपनी गुड्स एंड सर्विसेज को किसी दूसरे की गुड्स एंड सर्विसेज से बदलते थे। जैसे हमें अगर मान लीजिए हमारे पास गेहूं है, ठीक है, हमारे पास वीट है और किसी के पास राइस है, तो हमें राइस की ज़रूरत है, हमने उससे, हमने उसे वीट दे दी और उससे राइस ले लिया। तो ये आपका क्या था, बार्टर सिस्टम कहा जाता था, जिसको आप वस्तु विनिमय के नाम से जानते हो, ठीक है। तो ये सिर्फ एक्सचेंज है, लेकिन अगर इसके बीच में प्रॉफिट इन्वॉल्व हो जाए कि आप इसको प्रॉफिट के मोटिव से कर रहे हो, ना कि अपनी, अ, आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए या सोशल वेलफेयर के लिए, तो आप इसे Trade नहीं कहेंगे। लेकिन जब इसको इन्वॉल्व हो जाएगा प्रॉफिट, तो आप इसे Trade कहना स्टार्ट कर देंगे, ठीक है। In this exchange activity of, uh, of business, the transfer of goods is called market. याद रखना, इस एक्सचेंज में जो इकोनॉमिक एक्सचेंज हो रहा है, इसमें जो गुड्स एंड सर्विसेज ट्रांसफर हो रही हैं, उसके लिए आप एक नया वर्ड यूज करोगे विच इज कॉल्ड मार्केट, ठीक है। अब market and all those economic activities are included under the business which are related to the distribution of good produce. अब इसमें सिंपल सी बात ये समझनी है कि इकोनॉमिक एक्टिविटीज, आपने इलेवेंथ में आपने economic activity, non economic activities के बारे में पढ़ा होगा, ठीक है। तो जो इकोनॉमिक एक्टिविटीज होती हैं उनमें आप उन सारी चीज़ों को यूज करते हो जो आपने प्रोड्यूस की है डिस्ट्रीब्यूशन के पर्पस से। डिस्ट्रीब्यूशन के पर्पस से जो चीज़ें आपने यूज की हैं उन सबको आप इसमें इंक्लूड करते हो, ठीक है। इसी तरीके से हिंदी में देख लेते हैं। किसी भी दो पक्षों के बीच होने वाले ऐच्छिक, वैधानिक या पारस्परिक हस्तांतरण को विनिमय कहा जाता है। जब यही विनिमय लाभ के उद्देश्य से किया जाता है तो उसे व्यापार कहा जाता है। व्यवसाय की इस विनिमय प्रक्रिया में या क्रिया में वस्तुओं का हस्तांतरण बाजार कहलाता है तथा व्यवसाय के अंतर्गत उन समस्त आर्थिक क्रियाओं का समावेश किया जाता है जिनका संबंध उत्पादित वस्तुओं के वितरण से होता है। आई होप कि इस पूरे स्लाइड में आपको Trade की मीनिंग तो एटलीस्ट समझ में आ गई होगी, ठीक है। तो Trade में क्या-क्या चीजें जरूरी हैं वो मैंने यहाँ पर हाईलाइट कर रखी हैं, आप लोग देख रहे हो। सबसे पहले वॉलंटरी होना चाहिए, लीगल होना चाहिए और म्यूचुअल ट्रांसफर होना चाहिए, ठीक है। पारस्परिक हस्तांतरण होना चाहिए, किसी को फोर्सफुली आप नहीं कर सकते, कोई इलीगल वस्तु नहीं बेच सकते, ठीक है। तो अगर आप बेच भी रहे हो, जैसे इलीगल ब्लैक मार्केट में क्या होता है, बहुत सारी इलीगल वस्तुएं बिकती हैं, लेकिन हम उसे व्यापार नहीं कहते, इसीलिए उसे ब्लैक मार्केट कहा जाता है, वो Trade नहीं हो सकता, ठीक। तो चलो नेक्स्ट स्लाइड पे पढ़ते हैं, देखते हैं क्या है। अब हम बात करेंगे टाइप्स ऑफ Trade के बारे में। देखो Trade जो होता है वो दो तरीके का होता है। यहां पर स्लाइड में आप लोगों को मेंशन है Trade है। Trade दो तरीके का होता है, एक होता है इंटरनल और एक होता है एक्सटर्नल। इंटरनल Trade क्या है और एक्सटर्नल Trade क्या है, इसके बारे में हम जानने की कोशिश करेंगे। इंटरनल Trade क्या है, नेक्स्ट स्लाइड पे हम देखते हैं। सबसे पहले यहां पर मैंने इंटरनल Trade के बारे में आप लोगों को समझाया है। इंटरनल यानी कि नेशनल, याद रखना, trade refers to the business that is done between different region within the geographical boundary. इस बात का खास ध्यान रखना है कि इस वर्ड को ध्यान रखना है, geographical boundary of a nation which we also known as domestic trade और home trade. किसके नाम से जानते हैं? डोमेस्टिक Trade और home trade और इंट्रा रीजनल Trade, ठीक है, जो अंतर क्षेत्रीय व्यापार होते हैं, ठीक। इसी के बारे में आगे हमने देखा है कि एक फेमस इकोनॉमिस्ट हैं हैम्बर्लर, उन्होंने क्या कहा है, home trade generally means business within the within that area whose government are या is interested in its prosperity और that area come within the limit of the government. अब इस डेफिनेशन को ध्यान से समझने के लिए देखो, इनकी जो डेफिनेशन है दी तो बहुत सारे लोगों ने डेफिनेशन है, लेकिन इनकी डेफिनेशन मैंने क्यों यूज़ की है उसका एक लॉजिक है, क्योंकि इनकी डेफिनेशन मुझे सबसे ज़्यादा अच्छी लगी। उसका रीज़न मैं समझाता हूँ। दरअसल ध्यान से देखो, जो हिंदी मीडियम के बच्चे हैं वो भी ध्यान से देखें। यहाँ पर मैंने आपको जो मेंशन किया है उसको समझने की ज़रूरत है आपको। मैंने कहा गृह व्यापार का अर्थ साधारण तौर पर उस क्षेत्र के भीतर व्यापार से है या व्यापार है जिसकी समृद्धि से संबंधित सरकार की अभिरुचि रखती है अथवा वह क्षेत्र उस सरकार की सीमा में आता है। इसको समझाने के लिए मैंने एक एग्जाम्पल लिया है जो कि नेक्स्ट स्लाइड पे मैं दिखाता हूं आपको। यहां पर आपको इंडिया का मैप दिख रहा है, ठीक है। अब यहां पर ये जो मैंने मेंशन किया भौगोलिक सीमा, ये आप लोग जो बाउंड्री देख रहे हो ना, ये वाली ये बाउंड्री आप दिख रही है आपको, ये इंडिया की ज्योग्राफिकल बाउंड्री है, है कि नहीं? ये बाउंड्री आपको दिख रही है, ये ज्योग्राफिकल बाउंड्री है। यानी कि अगर हम बात करें क्या इससे बाहर, ये नेपाल है आपका, यहां से आपको आना है, इससे बाहर क्या इंडिया है आपका? नहीं है ना। या हम बात करें क्या ये इंडिया है? नहीं है, क्योंकि बंगाल है, वेस्ट बंगाल आपका ये है। तो आपको क्या ध्यान रखना है वो जरूरी है। ये आपकी ज्योग्राफिकल बाउंड्री कही जाती है, ठीक है, ये भौगोलिक सीमा है। ठीक उसी तरीके से अगर आप ध्यान दे पा रहे होंगे, ये जो बॉर्डर, बॉर्डर लाइन आपको दिख रही है यहाँ पे, ये, ये आपकी है राज्यीय सीमा, जिसको राज्य की सीमा कहते हैं। जैसे उत्तर प्रदेश यहाँ पर है, ठीक है, तमिलनाडु ये है आपका। तो तमिलनाडु की जो बाउंड्री है वो तो दिख रही है ना साफ साफ कि तमिलनाडु का जो एरिया है वो कितना है, और तमिलनाडु गवर्नमेंट अपने रूल रेगुलेशन इन बाउंड्रीज के अंदर ही चला पाएगी, ठीक है, क्योंकि केरला में तो उसके रूल लागू नहीं होंगे, ये केरला है आपका, ठीक। तो इस चीज़ को समझने के लिए जो मैंने उनकी डेफिनेशन ली थी उसको समझाने के लिए ये फिगर मैंने ले रखा है। अब सपोज करो ये जो ज्योग्राफिकल बाउंड्री है इसके अंदर कोई Trade हो रहा है, यानी कि हम अगर बात करें तो इस पूरे इंडिया के अंदर जो Trade हो रहा है, इसमें जो Trade होगा वो आपका इंटरनल Trade के नाम से जाना जाएगा। किसके नाम से जाना जाएगा? इंटरनल Trade के नाम से जाना जाएगा। जैसे कि मान लेते हैं इस स्टेट से उत्तर प्रदेश में कोई गुड्स एंड सर्विसेज जा रही है, जैसे कि यहां से ट्रक जा रहा है, ठीक है, और अगर ट्रक यहां पहुंच रहा है, ठीक, तो ये देखा जा रहा है कि जो Trade हुआ है बिटवीन टू स्टेट वो विद इन ज्योग्राफिकल बाउंड्री एक नेशन, यानी कि ये इंडिया के अंदर हुआ है, इसलिए हम इसको इंटरनल Trade के नाम से जानते हैं, जिसे आंतरिक व्यापार भी कहा जाता है। आई होप कि टॉपिक क्लियर हो गया, बहुत सिंपल सी चीज है इंटरनल Trade, ठीक है। चलो नेक्स्ट स्लाइड पे बढ़ते हैं। आगे क्या है, एक्सटर्नल Trade. एक्सटर्नल Trade वो Trade होता है जब आप किसी ज्योग्राफिकल नेशन की ज्योग्राफिकल बाउंड्री से बाहर Trade करते हो, ठीक है। इस बात का ध्यान रखना कि एक्सटर्नल Trade में जब आप एक कंट्री से दूसरे कंट्री में व्यापार करने जाते हैं, यानी एक कंट्री दूसरे कंट्री से व्यापार करती है, तब एक्सटर्नल Trade कहा जाएगा। इंटरनल Trade में क्या होता है कि एक ही नेशन के, एक ही कंट्री के दो स्टेट या दो डिस्ट्रिक्ट्स, ठीक है, या दो, दो ब्लॉक आपस में क्या कर रहे होंगे, Trade कर रहे होंगे। लेकिन एक्सटर्नल Trade में ऐसा नहीं होता। एक्सटर्नल Trade में दो कंट्रीज आपस में क्या कर रही होती हैं, व्यापार कर रही होती है। यहां पर एक कोट छोटा सा लिखा है मैंने, the change, the change in economic condition of the present have put whole the world on a same boat, that is any economic movement of the present has started affecting the whole world. ये बहुत सिंपल सी और बहुत अच्छी कोट मानी जाती है। इसका मतलब ये है कि आज की जो इकोनॉमिक कंडीशन है प्रेजेंट में, उसने क्या किया है कि जितने भी वर्ल्ड में जितने भी जो है हमारे कंट्री हैं उनको एक ही नाव में सवार कर दिया है। उसका मतलब ये है कि एक ही नाव में सवार करने का मतलब ये है कि जितनी भी कंट्रीज हैं वो इसी नाव में बैठी हुई हैं। अगर कोई एक कंट्री भी कुछ गलत करती है या कोई ऐसा काम करती है जिससे उसका इंपैक्ट जनरेट हो रहा है, तो वो जनरेशन जो इंपैक्ट का जनरे-, जनरेशन है वो देखने को आपको मिलेगा कि कंट्री से हुआ है, लेकिन उसका इंपैक्ट जो पड़ेगा वो सब पे पड़ेगा, या इनफैक्ट यूं कहें कि पूरे नाव पे पड़ेगा, पूरे बोट पे पड़ेगा, ठीक है। इसीलिए आपने देखा होगा कि इस समय आप लोगों ने देखा होगा कि रशिया की और किसकी वॉर चल रही है, जरा बताना मुझे, यूक्रेन की चल रही है कि नहीं चल रही है। यूक्रेन और रशिया आपस में युद्ध कर रहे हैं, जिसकी वजह से गैस, ठीक है, ऑयल और आपका पेट्रोलियम, जितनी भी चीजें ये सब महंगी होती जा रही हैं, आपने देखा होगा, ठीक है। अब हम पढ़ेंगे इंटरनेशनल Trade. एक बात ध्यान रखना, एक्सटर्नल Trade को इंटरनेशनल Trade या आप इंपोर्ट एक्सपोर्ट जब वर्ड यूज करते हो तो वो इंटरनेशनल वर्ड में यूज होता है, ध्यान रखना, ठीक है। तो international trade refers to the trade carried out outside of the geographical boundary of a nation with another nation. In other word, international trade is exchange of goods and services from one economy to another economy. It is often done by the nation, uh, with other nation of the world, like India Russia, India America trade. तो इसे हम क्या कहेंगे, एक्सटर्नल Trade के नाम से जानेंगे। हिंदी में भी मैंने मेंशन कर रखा है, आप इजीली पढ़ सकते हैं। इसका पीडीएफ चाहिए तो आपको Telegram चैनल ज्वाइन करना पड़ेगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं इसको मैंने समझाने के लिए। जैसे मान लेते हैं ये वर्ल्ड मैप है और ये है हमारा क्या है, प्यारा भारत, क्या है ये हमारा इंडिया है, ठीक है। अब इंडिया को ध्यान से देखो, इंडिया की जो बाउंड्री है वो ये है, पिछले वाले एग्जाम्पल में मैंने जब आपको दिखाया था तो Trade अंदर हो रहा था। अब देखो, जैसे मान लेते हैं कि एक ट्रक है जो स्टार्ट होता है और वो इंडिया से जाता है, ठीक, कहाँ जा रहा है वो ट्रक? इंडिया से जा रहा है, कहाँ जाएगा? रशिया, ठीक है, रशिया ये ट्रक पहुंचता है। तो इसे हम क्या कहेंगे? ये जो इंडिया से जाता हुआ ट्रक रशिया पहुंच रहा है, इसे हम कहेंगे इंटरनेशनल या एक्सटर्नल Trade. क्यों? क्योंकि इंडिया की ज्योग्राफिकल बाउंड्री से बाहर गया है ट्रक, ठीक है। तो जो वर्ड है इंटरनल और एक्सटर्नल, इनको ध्यान से इसलिए समझने की जरूरत है क्योंकि इसमें बाउंड्रीज का बहुत महत्व है। इंटरनल Trade में आप नेशन की बाउंड्री, ज्योग्राफिकल बाउंड्री के अंदर Trade करते हो, और एक्सटर्नल Trade या इंटरनेशनल Trade वो होता है जो आपकी नेशन की बाउंड्री है, ज्योग्राफिकल बाउंड्री, उससे बाहर जा रहे हो, ठीक है, समझ में आ गया। या यूं कह लें कि इंडिया से पाकिस्तान में चला गया, इंडिया से नेपाल में चला गया, इंडिया से चाइना चला गया, इंडिया से मंगोलिया है तो मंगोलिया तो चाइना का ही पार्ट है एक तरह से, ठीक है। या इंडिया से कजाकिस्तान चला गया, इंडिया से उज्बेकिस्तान चला गया, ठीक है, या इंडिया से तुर्कमेनिस्तान चला गया, इंडिया से ईरान जाता है। अब ये Trade जो होते हैं ये थ्रू सी रूट भी होते हैं। ऐसा नहीं है कि सारे Trade आपके बाय द लैंड होते हैं, क्योंकि ज्योग्राफिकल बाउंड्री जो होगी, भाई पाकिस्तान तो बिल्कुल, अभी आपने सुना होगा रिसेंटली एक न्यूज़ आई थी कि हमारी जो इंडिया, हमारी इंडियन गवर्नमेंट है वो अफगानिस्तान में जो फूड क्राइसिस है उसके लिए गेहूं दे रही थी। तो गेहूं दे, देने का जो कॉन्सेप्ट था कि हमें उन तक गेहूं पहुंचाना है भाई, तो उसका बहुत ज़्यादा सबसे बड़ी दिक्कत क्या थी कि या तो इंडिया क्या करता, यहाँ से सी रूट के जरिए यहाँ ईरान में लेके आता, ईरान की गवर्नमेंट फिर अफगानिस्तान को देती, तो ये काफ़ी लंबा खर्चा हो जाता। सिंपली सा एक बात थी कि हम यहाँ से अपने ट्रक्स भेज देते अफगानिस्तान, उसमें पाकिस्तान ने उस रास्ते को ब्लॉक कर दिया, ठीक है। तो बहुत सारे जो व्यापार होते हैं वो आपके सी रूट के जरिए ही होते हैं, यानी कि 70 टू 80% व्यापार आपका सी रूट के जरिए होता है। तो अगर हमें ईरान को कोई चीज़ बेचनी है तो हम ईरान को भेजने के लिए यहाँ से इस रूट का इस्तेमाल करेंगे, ठीक है। आई होप कि टॉपिक क्लियर हो गया। इसे हम एक्सटर्नल Trade कहेंगे, ठीक है। अगला, अब हम बात करेंगे सिमिलैरिटी बिटवीन डोमेस्टिक। डोमेस्टिक को आप घरेलू Trade भी कहते हो, इसे ही आप इंटरनल Trade भी कहते हो, इसे ही आप home trade भी कहते हो, ध्यान रखना इस बात को। एक्सटर्नल Trade और इंटरनल Trade में क्या-क्या सिमिलैरिटीज देखने को मिलती हैं। तो सबसे पहली बात है डोमेस्टिक Trade है इधर और ये है आपका एक्सटर्नल या इंटरनेशनल Trade है। सबसे पहली चीज तो स्पेशलाइजेशन दोनों में ही देखने को मिलती है, डिवीजन ऑफ लेबर दोनों को ही देखने को मिलता है। अब ये टॉपिक समझने की जरूरत है, स्पेशलाइजेशन किसे कहते हैं। देखो Trade जब भी होता है दो, चाहे आप नेशन कह लो, चाहे आप कह लो इन, अ, स्टेट के बीच में या डिस्ट्रिक्ट के बीच में, हमेशा Trade स्पेशलाइजेशन पे होता है। जैसे सपोज करो अगर हम बात करें कि जो आपका महाराष्ट्र है, ठीक है, और यहाँ पर आपका यूपी है, ठीक, तो यूपी और महाराष्ट्र में स्पेशलाइजेशन होगी। कोई गुड्स महाराष्ट्र अच्छी बना लेता होगा तो कोई गुड यूपी अच्छी बनाता होगा, राइट? समझ में आ रहा है? जैसे अगर हम बात करें ब्लैक सॉइल की, तो ब्लैक सॉइल आपको महाराष्ट्र के आसपास मिल जाती है। वहां पर क्या होता है, कॉटन जो होता है बहुत अच्छे होते हैं, क्योंकि ब्लैक सॉइल में ही आप कॉटन होना अच्छा होता है। तो कॉटन जो होगा वो महाराष्ट्र में अच्छा होगा एज कंपेयर टू यूपी। तो इसे कहते हैं स्पेशलाइजेशन, कोई किसी काम में माहिर होना। जब आपके अंदर माहिरात हासिल हो जाती है, जब आप ये कहते हो कि मैं इसमें स्पेशलाइज्ड हूं, तभी आपकी वैल्यू बढ़ती है और तभी आपको दूसरे पसंद करते हैं, ठीक है। तो जो Trade होता है वो स्पेशलाइजेशन के बेसिस पे ही होता है, ठीक है। और डिवीजन ऑफ लेबर, कई बार क्या होता है कि जो लेबर होता है वो कहां पर कितना है ये भी डिपेंड करता है कि Trade होगा कि नहीं होगा। जैसे मान लेते हैं आपके पास सब कुछ है लेकिन आपके पास क्या नहीं है, लेबर नहीं है। जब आपके पास लेबर ही नहीं है तो आप कितना भी Trade करने की कोशिश करें या किसी चीज को उत्पादित करने की कोशिश करें तो आप नहीं कर पाएंगे। क्यों? क्योंकि ये सब फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन कहे जाते हैं। क्या क्या है? लैंड, लेबर, कैपिटल और एंटरप्रेन्योर। ये चार फैक्टर ऐसे होते हैं जो क्या कहे जाते हैं, प्रोडक्शन फैक्टर। इनमें से आपको अगर लेबर ही नहीं है तो आप कितना भी कर लो नहीं कर पाओगे। दूसरा है क्या सिमिलैरिटी, तो यही सिमिलैरिटी आपको स्पेशलाइजेशन देखने को मिलती है एक्सटर्नल Trade में। जाहिर सी बात है भाई, अब जो जूट है, ठीक, जूट, तो जूट क्या होता है, पाकिस्तान में अच्छा होता है एज कंपेयर टू इंडिया। तो क्या होता है कि कई बार क्या होता है, भारत पाकिस्तान से जूट इंपोर्ट कर लेता है, जो कि इस टाइम पे नहीं हो रहा है, लेकिन Trade होता है, ठीक है। जैसे गैस के मामले में रशिया सबसे अच्छा माना जाता है, ठीक है, रशिया के पास सबसे ज्यादा गैस पाइपलाइन है, तो उससे लोग इंपोर्ट करते हैं। अब गैस क्या हमारे पास नहीं है, है, लेकिन हमारे पास जो गैस है उसको माइनिंग करके उसको प्यूरिफाई करके निकालने की जो हमारी कॉस्ट आती है वो रशिया से ज़्यादा आती है, इसलिए, और रशिया की अच्छी भी क्वालिटी होती है इसलिए हम उससे ले लेते हैं। तो स्पेशलाइजेशन आपको डोमेस्टिक में भी देखने को मिलता है, एक्सटर्नल में भी देखने को मिलता है। अब हम बात करें exchange of goods and services, तो भाई जाहिर सी बात है Trade होगा तो जाहिर सी बात है exchange of goods and services होंगे, तो आपको exchange of goods and services internal में भी मिलते हैं और एक्सटर्नल, क्योंकि Trade तो तभी हो रहा है ना जब आप गुड्स एंड सर्विसेज का एक्सचेंज कर रहे हो। फिर इसमें भी दो पार्टीज होती हैं, क्योंकि Trade जब भी होगा वो दो पार्टीज के बीच में ही तो होगा भाई, कोई दो पार्टी होंगी जिनके बीच में Trade होगा। ये चीज आपको two parties within domestic territory में भी मिलती है, यानी डोमेस्टिक Trade में भी, और आपको एक्सटर्नल Trade में भी देखने को मिलती है। वॉलेंट्री डील होती है, कोई किसी के ऊपर दबाव नहीं डाल सकता। ऐसा नहीं है कि रशिया हमें फोर्स कर सकता है कि नहीं आपको हम ही से लेना पड़ेगा वरना हम आपको छोड़ेंगे नहीं। तो ये क्या होता है, वॉलेंट्री होता है, हम चाहें तो आपसे खरीदें या किसी और से। अगला है सोशल रिलेशन। जब भी Trade किया जाता है तो याद रखना, कब जब भी किसी दो ज्योग्राफिकल बाउंड्री से Trade होता है तो उसकी जो कल्चर होते हैं, उसके जो रहन सहन के तरीके होते हैं, वो भी वहां से आते हैं, वो भी हमें कई बार देखने को, जैसे अगर आप हिस्ट्री के स्टूडेंट हो, हिस्ट्री आपने पढ़ी है तो आपने देखा होगा कि कई जब पुरानी हड़प्पा सभ्यता पढ़ा होगा तो आपने ये देखा होगा कि बाहर से जब हमारे पास कोई सामान आते थे तो वहाँ के जब लोग आते थे तो उनकी बोलियाँ, उनके शब्द, उनके रहन सहन, उनके बात करने का तरीका, उनके सामान रखने का तरीका, वो सारी चीज़ें भी कॉपी हो रही हैं। और इसीलिए आप हिंदी और इंग्लिश जब पढ़ते हो तो कई बार आप देखते हो कि ये वर्ड लैटिन से लिया गया है, ये वर्ड यहाँ से लिया गया है, उसका एग्जाम्पल है ये। ये Trade के जरिए ही मुमकिन हो पाया है, ठीक है। तो आई होप कि ये बहुत छोटा सा टॉपिक था जो आपको समझ में आ गया होगा। और अगर इसमें कोई कंफ्यूजन है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर के टाइप करके बताना कि आपको क्या कंफ्यूजन है, मैं उसको क्लियर करने की कोशिश करूंगा। और नेक्स्ट वीडियो आपको जो मिलेगी वो इसी टॉपिक को आगे कैरी ऑन रखेंगे। आपका नेक्स्ट टॉपिक स्लाइड मैं बनाऊंगा वो होगा difference between internal and external. अभी मैंने आपको सिमिलैरिटी पढ़ाई, अब मैं डिफरेंस पढ़ाऊंगा। उसके बाद Trade थ्योरी पे हम डिस्कस करेंगे कि Trade थ्योरी कौन कौन सी है, ठीक है। आई होप कि वीडियो आपको समझ में आया। थैंक्स फॉर वॉचिंग, मिलते हैं नेक्स्ट वाली वीडियो में। तब तक के लिए अपना ख्याल रखो, पढ़ते रहो।